दोस्तों मुकेश अम्बानी और उनकी फेमली अपनी लगजरी लाइफस्टायल के चलते हमेशा सुर्ख्यों में बनी रहते हैं अम्बानी परिवार एक आदर्श्वादी परिवार है जो शुद्ध खाना खाने पर विश्वाश करता है यही वज़ा है कि अम्बानी परिवार में हर दिन आने वाला दूद भी अपने आप में खास होता है अम्बानी परिवार के घर में हर दिन जो दूद आता है वो सामान्य दूद से काफी ज्यादा अलग होता है बतादे मुकेश अमबानी का परिवार विदेशी नसले की गाय होल स्टीन फ्रीजियन का दूद पीता है और इस नसले की एक गाय की किमत 90,000 रुपे से लेकर 1,000,000 रुपे तक होती है ये गाय स्टीन लेंड की नसले की गाय है जो एक दिन में 25 लेटर दूद देती है और इसका दूद सामानी गाय के दूद से ज़्यादा पोश्टिक होता है बतादे हर रोज मुकेश अमबानी के घर आने वाला दूद मुंबई से नहीं बलकि पूने से आता है ये दूद देश की सबसे हाइटेक डेरी भागी लक्ष्मी डेरी से आता है जो पोणे में लगभग 35 एकड में फेली हुई है और यहां 3000 से ज़्यादा विदेसी नसल की गाय पाली जाती है जिने सिर्फ आरों का पानी पिलाया जाता है बतादे पूने की भागी लक्ष्मी डेरी का दूद आमिता बच्चन, सचिन तेंदुलकर और अक्षे कुमार जैसे बड़े बड़े दिगजु के घर भी जाता है महीं बात करे इस दूद की कीमत की तो सामानी दूद जहां 55 से 60 रुपे लिटर मिलता है महीं बागी लक्ष्मी डेरी का दूद 152 रुपे लिटर मिलता है यसे दोस्तों आप लोग कौन सा दूद पीते हैं निचे कमेंट पे जरूर बताए साथी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि देश और दुनिया की तमाम अनोखी खबरे हम आपके लिए लाते रहें